हेलो फ्रेंड्स, आई होप सभी लोग GATE की प्रिपरेशन में लगे हुए होंगे। जिनको GATE देना है, देखिए जिनको GATE देना है वो प्रिपरेशन स्टार्ट कर चुके हैं। और अगर मैं बताऊं लास्ट स्टेज है, अगर जिसको भी GATE देना है उनके लिए, बट टाइम पहले ही निकल चुका है, टाइम है नहीं, आपके पास केवल चार मंथ मैक्सिमम बचे हुए हैं, ठीक है। अगर मैं कट फिट करूं तो आपके पास थ्री मंथ्स भी नहीं है, ठीक है, ओके। अगर मैं बात करता हूं आप कैसे इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट्स को लेकर स्ट्रेटजी बना सकते हैं आगे के लिए और कैसे एक गुड रैंक और गुड मार्क्स को गेन कर सकते हैं, वही मैं इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो फ्रेंड्स आइए मैं आपको बताता हूं कौन कौन से सब्जेक्ट्स को आप पहले प्रेफर करें और किससे आप अच्छे से मार्क्स गेन कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स मैं हूं अंकित प्रजापति, स्वागत है आपका अपने चैनल Engineering Guru में। उससे पहले आप सभी से फ्रेंड्स एक रिक्वेस्ट है, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक करें, वीडियो अच्छा लगे तो शेयर कर दें। तो फ्रेंड्स मैंने यहाँ पे important subject for the good marks in GATE 2021 for civil engineers, okay. अगर मैं बात करूँ तो आपको सब्जेक्ट कैसे इसमें स्पेसिफाइड करना है, कैसे आपको प्रेफरेंस देनी। देखिए सबसे पहले आपको मैथ्स, मैथ आपको कंपलसरी करना ही पड़ेगा। बिना मैथ्स के और बिना एप्टीट्यूड रीजनिंग के आप GATE क्वालिफाइड नहीं कर सकते, बहुत ही ज़्यादा टफ है। अगर आपने ये दोनों सब्जेक्ट नहीं किए, बहुत ही ज़्यादा टफ है। अगर क्रैक कर भी दिए तो जस्ट क्वालिफाई कर पाओगे, आप गुड रैंक नहीं कर सकते, क्योंकि बिकॉज ये दोनों सब्जेक्ट आपके अराउंड तीस मार्क्स कैरी करते हैं, ठीक है। आपको मैथ्स क्लियर कर देना है फिफ्टीन मार्क्स, जो कि इस साल इस बार तो syllabus भी काफ़ी कम कर दिया गया है, syllabus भी कट कर दिया गया है, कुछ टॉपिक्स को रिमूव कर दिया गया है, तो काफ़ी शॉर्ट हो गया है। उसके बाद एप्टीट्यूड एंड रीजनिंग, जिसके अंदर इंग्लिश के भी क्वेश्चंस आते हैं, एप्टीट्यूड और रीजनिंग भी होती है, तो वो आपका फिफ्टीन मार्क्स देके जाता है, तो दोनों थर्टी मार्क्स आपका कैरी करता है। अगर ये दोनों ही आपने अच्छे से कर दिए तो क्वालिफाइड तो आप वैसे भी कर गए हैं, ठीक है, क्वालिफाइड तो आप कर गए हैं वैसे भी, क्योंकि देखिए ट्वेंटी फाइव ट्वेंटी सिक्स मैक्सिमम तक जाता है जर्नल के लिए Civil engineering में, ओके। और ब्रांचेस की मैं बात नहीं कर रहा हूँ, मैं सिविल इंजीनियर की बात कर रहा हूँ। अब उसके बाद मैं आपको बताऊँ नेक्स्ट सब्जेक्ट की बात अगर मैं करूँ तो वो आपका जियोटेक्निकल इंजीनियरिंग या सॉइल इंजीनियरिंग जिसको मैं बोल दूँ, वो आपका दस से बारह मार्क्स का होता है। बहुत इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है, बहुत ही ज़्यादा, और ये आपको करना ही पड़ेगा अगर अच्छी रैंक लेके आनी है आपको। अगर आपको हंड्रेड टॉप हंड्रेड के अंदर आपको अपने को रखना है तो आपको जियोटेक्निकल इंजीनियरिंग ये आपको टेन से ट्वेल्व मार्क्स देता है हर साल का, यही क्राइटेरिया। देखिए ये कोई IIT या कोई GATE नहीं बताता कि इतने मार्क्स होगा, लेकिन जो आपका ट्रेंड चल रहा है उसके हिसाब से हम ये प्रिपेयर किए हुए हैं। यही आपको हर जगह मिल जाएगा, कहीं भी वीडियो में सब जगह ये बता देंगे, ठीक है, ओके। अगर मैं बात करूं नेक्स्ट Environmental Engineering, जो ये भी आपका दस से बारह मार्क्स देता है, वाइड सब्जेक्ट है लेकिन इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है, ये आपको करने ही पड़ेंगे अच्छे मार्क्स कैरी करने के लिए। उसके बाद मैं अगर कर दूँ हाईवे इंजीनियरिंग, ये आपको छः से आठ मार्क्स देता है। उसके बाद मैं आपकी बात करता हूँ सर्वे इंजीनियरिंग, ये भी आपको छः से आठ मार्क्स देता है। अगर देखिए आपके पास टाइम नहीं है, आपके पास टाइम नहीं मिल पा रहा है, तो आप क्या करें, सर्वे को और हाईवे को पहले कर लें जियो टेक्निकल और इन्वायरमेंट से, क्योंकि ये इनका syllabus as compare to इन दोनों सब्जेक्ट से काफ़ी ज़्यादा कम है। जितना एक सब्जेक्ट का syllabus है उतना इन दोनों का syllabus है, तो आप इसमें छः दोनों के मिला के लगभग बारह तेरह नंबर आप मार्क्स लेके आ सकते हैं और अपने आप को क्वालिफाइड तो कर ही सकते हैं, ठीक है। मगर मैथ्स और एप्टीट्यूड बहुत ज़रूरी है। उसके बाद बात मैं करूं अगर सोम, सोम आपको करना है, सोम स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल या सॉलिड ऑफ मैकेनिक्स मैं बोल देता हूं इसको, तो ये आपका छः से आठ मार्क्स आपको दे के जाता है। ये भी आपको करना है अगर अच्छी रैंक लेके आनी है। ये मैं केवल वही सब्जेक्ट आपको यहाँ छः से सात सब्जेक्ट वही बता रहा हूँ जो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा रैंक इम्प्रूवर या रैंक बनाने के लिए, मीन्स आपको रैंक दिलाने के लिए या मार्क्स गेन करने के लिए ये सब्जेक्ट तो ज़रूरी हैं ही। उसके बाद मैं अगर बात करूं आपको एक छोटा टॉपिक और दो मार्क्स कन्फर्म है, इसका यही स्टैंडर्ड रहा है हर बार, ओपन चैनल फ्लो जो कि पार्ट है फ्लूइड मैकेनिक्स का, ये आपको दो मार्क्स दे के जाता है। यहाँ से आपको दो मार्क्स का क्वेश्चन मिल जाएगा श्योरिटी ओपन चैनल फ्लो के। अगर आपके पास इसके बाद टाइम बचता है तो आप फ्लूइड मैकेनिक्स को कर सकते हैं जो चार से मार्क्स दे के जाता है और ओसीएफ के साथ वो छः से सात मार्क्स दे के जाता है। बट अगर मैं ओसीएफ को केवल कर लेता हूँ तो दो मार्क्स तो ये भी दे के चला जाता है। तो अगर मैं यहाँ पे इन दो इन सबको अगर मैं समअप करूँ तो टोटल कितने बन जाते हैं लगभग thirty, forty, fifty, fifty six, sixty two, sixty eight और सेवेंटी, अराउंड सेवेंटी मार्क्स यहाँ पे ये आपको सब्जेक्ट दे के जा रहे हैं। तो मीन्स आप समझ पा रहे होंगे कि अगर आप ये सब्जेक्ट भी कर लें तो आप कितने अच्छे मार्क्स कैरी कर सकते हैं। देखिए फोर मंथ्स हैं आपके पास, थ्री टू फोर मंथ्स बचे हुए हैं, तो आपको मिनिमम ये ऊपर के पाँच छः सब्जेक्ट्स तो करने ही पड़ेंगे जो आप GATE क्वालिफाइड कर लें अगर अब आप प्रिपरेशन करते हैं। देखिए वैसे पीक टाइम चल रहा है प्रिपरेशन का, वरना जिन्होंने को अच्छी रैंक लेके आनी है वो उन्होंने स्टार्ट कर चुके हैं, बट फिर भी आप कर सकते हैं। ये आपको मैंने इसेंशियल इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट्स आपको बता दिए कि आप ऐसे मार्क्स कैसे लेके आ सकते हैं। फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।